आप टॉर्नमेंट वेन्यू पे हो आपका नाम अनाउंस किया गया है और आपका मैच 15 मिनिट में स्टार्ट होने वाला है तो आपको कैसे लग रहा है अगर मैं आपकी जगह रहता तो मैं अल्रेडी दो बार वाश्रूम जाके आया रहता आज चालू होने से पहले मेरे हाथ बार चुक टिस्तार है ब्रीधिंग हवी हो जाता है और मुझे हार जाने का डर रहता है बैसिक्ली मैं नर्वर्षा रहता हूँ एक लेवल के बाद सब लोग फिजिकली और लालेस सेम रहते हैं वाट मैतस इस आप मेंटली कितने स्ट्रॉंग हो और नर्वस्नेस को कैसे है एंडिल करते हो यह टॉपिक इनर गेम ऑफ टेनिस यह बुक एड्रेस करती है आज मैं आपके साथ यह बुक पर बेस्ट चार टिप्स शेयर करूंगा मैं मैं मैंच खेल रहा हूँ तो मैं दो पॉइंट्स के बीच मैं बहुत सारी चीज़े सोचता हूँ मैं तो बहुत आउट मार रहा हूँ मैं हार गया तो मेरे दोस्त लोग क्या कहेंगे शायद सौक्स के अंदर एक पत्थर गया है यह हार गया तो मैं तो गया यह सब सोच के नर्वसनेस बढ़ जाता है तो इसको कैसे हैंडल करें दो पॉइंट्स के बीच मैं बस अपने ब्रीधिंग पर कॉंसेंट्रेट करें आप कैसे ब्रीधिंग कर रहे हो ब्रीध आउट कैसे कर रहे हो वह बस अब्जर्व करना है इससे आपका ध्यान इधर उधर नहीं भटकेगा जब रैली चालू रहेगा तब शेटल जैसे आपकी तरफ आएगा तो उसको एकदम ध्यान से देखना चाहिए वह कैसे रोटेट हो रहा है वह भी अब्जर्व करना चाहिए यह करने से आपका कॉंसेंट्रेशन बढ़ जाएगा तो हम लोग क्यों नर्वस होते हैं ऐसे थो नहीं बोल सकते कि बाई nervousness निकाल दो तो गया चलो निकाल दिया nervousness nervousness एक emotion है इसको हम लोग ऐसे ही निकाल नहीं दे सकते मैं match में nervous रहता हूँ क्योंकि मुझे हार जाने का डर रहता है ऐसे बहुत लोगों को लगता है कि अगर वो हार जाएंगे तो उनको बाकी लोग कम respect देंगे जो सब matches जीट जाता है उसको हारने वाले से और respect मिलता है तो ये क्या logic है? एक person को आप कितना respect देते हो वो कैसे खेलता है उस पर depend होना ही नहीं चाहिए तो एक दान में रखना चाहिए कि विनिंग और लूजिंग depends on two points वन इस हाव वैल यू प्ले और दूसरा है कि ओपोनेंट कैसे खेलता है ओपोनेंट का skill level वो कितना experienced है उस पे भी आपका हारना या जीतना depend होता है तो उसके बारे में बरी करके कुछ फाइदा ही नहीं है लेकिन जो चीज आप hundred percent control कर सकते हो वो है आप कितना effort डालते हो so all you have to do is give your best winning और लूजिंग के बारे में सूचो ही मत it is impossible to be nervous about something which you can hundred percent control तो भी कोई sports केलते है irrespective of which sport सब लोग को यह book पढ़नी ही चाहिए मैंने description में link mention किया है so summary दो points के बीच में अपने breathing को observe करना चाहिए shuttle को एकदम ध्यान से देखे do not judge a person based on how well he plays केलते time हमेशा full effort डेना चाहिए आपको यह वीडियो पसंद आई तो आप बंदास इसको like subscribe share कीजिए nervous होने की कोई बात नहीं है